अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि array की सहायता से किस तरह से हम लोग Queue और उसके ऑपरेशंस को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम वो करने वाले हैं। और जिस तरह मैंने पिछले वीडियो में ये Queue स्ट्रक्चर बनाया था और इसके अंदर सारे इसके मेंबर्स बनाए थे, मैं उनको अभी यहाँ पर कोड करने वाला हूँ। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर क्या बताया था, मैंने कहा था कि एक स्ट्रक्ट Queue बनाना है, इंट साइज बनाना है, एफ आर और इंट स्टार array. तो चलते हैं वी एस कोड में और इसको कोड कर लेते हैं। सो गाइस, ये हमारा वीडियो नंबर 41 है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक नई फाइल बनाऊँगा और मैं लिखूँगा 41 Queue using array dot C, ठीक है। एक बॉयलर प्लेट कोड यहाँ पर डालूंगा और एक स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाऊंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा स्ट्रक्ट और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा Q U E U E struct Q। इसके अंदर एक इंट साइज जाएगा, इंट एफ जाएगा जैसे मैंने आपको बताया, इंट आर जाएगा, इंट स्टार ए आर आर जाएगा, एक इंटीजर पॉइंटर जो कि हम यूज़ करेंगे डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करने के लिए, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा स्ट्रक्ट Queue और यहाँ पर Queue लिखूंगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि Queue का जो साइज़ है उसको बराबर कर दो, मान लो 100, मान लो मेरा 100 साइज़ के array में काम हो जाता है, जैसे कि मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया ही था करके। तो हमने यहाँ पर ये प्रोग्राम लिखा ही था कि भाई मान लो यहाँ पर 10 लिया मैंने, 100 ले सकता हूँ मैं, 100 एक रीजनेबली बड़ा साइज़ है, तो मैं कहूँगा कि मान लो 100 साइज़ में मेरा काम बन जा रहा है, तो मैं Q dot size is equal to ten यहाँ पर मैंने किया था, मैं 100 कर रहा हूँ अभी। और फ्रंट और रेयर जो है मैं दोनों को माइनस वन कर दूँगा, क्योंकि इनिशियली जब Queue के अंदर कुछ भी नहीं होगा तब front is equal to minus one होगा मेरा, उसी के साथ साथ rear is equal to minus one होगा। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसको मैं माइनस वन कर दूँगा, तो q dot f is equal to q dot r is equal to minus one, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया है, ठीक है। Q dot f q dot r minus one. फिर array बना लेते हैं, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा q dot A R R is equal to int star malloc और उसके बाद मैं लिखूँगा q dot size into size of int. इसके बारे में हमने स्टैक में बहुत डिस्कस किया और मेरे C in one video में खासकर हमने बहुत डिस्कस किया। मैं S T D L I B dot H जो है उसको इंक्लूड कर लूँगा ताकि मैं malloc को यूज़ कर सकूँ और इससे हमारी Queue बन जाएगी। इसको ज़रा एक बार रन करके देख लेते हैं प्रोग्राम को, ताकि हम ये श्योर हो सकें कि प्रोग्राम में कम से कम कोई एरर तो नहीं है, ठीक है। प्रोग्राम में कोई एरर तो नहीं है, ठीक है, बढ़िया। अब हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एन क्यू और डी क्यू फंक्शन लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं लिखूँगा वॉइड एन क्यू, ठीक है। तो जो एन क्यू फंक्शन है, मैं एन क्यू करने के लिए क्या करूँगा, स्ट्रक्ट स्टार क्यू, एक मैं एक क्यू पॉइंटर लूँगा और मैं यहाँ पर इंट वैल कुछ इस तरह से जो वैल्यू मैं इन क्यू करना चाहता हूँ उसको डाल दूँगा। अब मैं यहाँ पर ये देखूँगा कि अगर जब मैं इन क्यू कर रहा हूँ तो कहीं क्यू मेरी फुल तो नहीं है, तो मैं कहूँगा इफ़ इज़ फुल क्यू, अगर ऐसा होता है क्यू मेरी फुल हो जाती है तब मैं क्या करूँगा, मैं प्रिंट एफ कर दूँगा दिस क्यू इज़ फुल, ठीक है, तो क्यू ओवरफ्लो हो जाएगी। वरना मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा एल्स, वरना आप क्या करें कि जो मैंने यहाँ पर आप लोगों को एन क्यू बताया था कि आप रेयर को बढ़ा दो और रेयर को बढ़ाने के बाद आप क्या करो, उस वैल्यू पर रेयर जो है, उस वैल्यू पर, इस इंडेक्स पर, रेयर वाली इंडेक्स पर इस array को वैल्यू कर दो। यानी कि अगर मैंने रेयर को आगे बढ़ाया तो रेयर जो array ज़ीरो है उसको मैं यहाँ पर वैल के बराबर कर दूंगा, यानी कि मैं यहाँ पर वैल्यू डाल दूंगा। फिर मैं रेयर को आगे बढ़ाऊंगा, यहाँ वैल्यू डाल दूंगा, रेयर को आगे बढ़ाया, यहाँ वैल्यू डाल दिया। जब मैं कहता हूँ रेयर को आगे बढ़ाया तो मैं बेसिकली ये कह रहा हूँ कि ज़ीरो को वन किया, माइनस वन को ज़ीरो किया, वन को टू किया, टू को थ्री, थ्री को फोर, फोर को फाइव, यानी कि एक बढ़ा दिया। You got the point, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि एल्स लिखूँगा और मैं लिखूँगा यहाँ पर Q dot R plus plus सबसे पहले, और फिर मैं यहाँ पर लिखूँगा क्यू का जो array है और क्यू का जो आर है is equal to val. Basically मैं क्या कह रहा हूँ कि क्यू का जो रेयर है, क्यू के array की किस इंडेक्स पर, क्यू आर इंडेक्स पर, यानी कि जहाँ पर रेयर है वाले इंडेक्स पर वैल कर दो, यानी कि वहाँ पर मैं एक वैल्यू डालना चाहता हूँ और मैंने यहाँ पर इन क्यू कर दिया। और यहाँ पर ये कह रहा है unnamed prototype parameters allowed when body is present, तो ये यहाँ पर हाँ ठीक है, तो यहाँ पर स्ट्रक्ट क्यू इस तरह से मुझे लिखना पड़ेगा। और अभी यहाँ पर मेरा सब कुछ हो गया। मैं इस फुल को इम्प्लीमेंट करता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इंट इज फुल ऐसे लिखूँगा और इस फुल में मैं क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा कि अगर क्यू का आर जो है और वो बराबर हो जाता है, और इस बारे में हमने बात की है क्यू का साइज माइनस वन के, तो इसका मतलब क्या है कि रिटर्न वन, वरना क्या कर देंगे, वरना रिटर्न ज़ीरो कर देंगे, ठीक है। एल्स रिटर्न ज़ीरो हो जाएगा, एल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो है मेरा क्यू को लेगा इस तरह से, एक क्यू पॉइंटर लेगा और उसको देखकर ये बताएगा कि ये फुल है या नहीं है, ठीक है। तो अभी अगर मैं यहाँ पर एन क्यू करूँ, एन क्यू फ्यू एलिमेंट्स, ठीक है, तो मैं एन क्यू एन क्यू करूँगा कुछ एलिमेंट्स को, जैसे मान लो मैं ट्वेल्व को कर रहा हूँ और कहाँ करूँगा, मैं इसका एड्रेस दे दूँगा क्यू का, M percent Q. M percent Q क्यों किया, क्योंकि एक पॉइंटर ले रहा है, ये एक एड्रेस ले रहा है, ठीक है, क्यू एक एड्रेस ले रहा है और वैल्यू ले रहा है, तो मैंने एड्रेस दिया बारह दे दिया। इससे क्या होगा, ये जो मेरा ओरिजिनल क्यू है ये मेरी चेंज होगी, ठीक है। सिमिलरली मैं यहाँ पर वापस से कहूँगा इस क्यू में डाल दो अब फिफ्टीन को, ट्वेल्व और फिफ्टीन मैंने डाला और इस तरह से मैं जो है इसमें एन क्यू करा सकता हूँ। एक चीज़ आपको दिखाऊंगा, एक मेथड इंप्लीमेंट करूँगा और वो मेथड होगा क्या, मेथड यहाँ पर होगा मेरा इज़ एम्प्टी, कि क्या ये एम्प्टी है, ठीक है। और एकदम कॉपी करूँगा जो मैंने इज़ फुल में लिखा है ना, उसको कॉपी करूँगा और उसको चेंज करूँगा। फिर देखो कैसे, तो इज़ फुल तो मेरा ये था, मैं इज़ एम्प्टी यहाँ पर अभी पता लगाना चाहता हूँ एम्प्टी होने की क्या कंडीशन है। फ्रंट अगर रेयर के बराबर हो जाता है तो ये एम्प्टी है, ठीक है। तो rear is equal to front हो जाता है तो ये एम्प्टी है, वरना ये एम्प्टी नहीं है, ठीक है। सिंपल सी बात है। मैं यहाँ पर चेक करूँगा क्या ये एम्प्टी है, क्या ये एम्प्टी है, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कि इज़ एम्प्टी, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इफ़ इज़ इज़ एम्प्टी और क्यू, और मैं ऐसे कर देता हूँ इसको, और एम परसेंट क्यू दूंगा मैं क्योंकि एड्रेस ले रहा है एक, तो एम परसेंट क्यू। और अगर ऐसा हो रहा है तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा क्यू इज़ एम्प्टी, ठीक है। रन करते हैं इसको, queue is empty, obviously queue empty है यार। फिर मैंने जब एन क्यू ऑपरेशन रन किए तो क्या होगा, ये जो क्यू है, क्यू इज़ एम्प्टी है, ये दोबारा से प्रिंट नहीं होगा। देखो ये नहीं हो रहा है प्रिंट। अच्छा, अगर मैं इन दोनों को कमेंट आउट कर दूँ, या फिर मैं एक काम करता हूँ ऊपर वाले को कमेंट आउट कर देता हूँ, ये जो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, तो एन क्यू करने के बाद क्यू इज़ एम्प्टी मुझे नहीं दिखाई देगा, ये कोड ऐसे ही रन हो गया क्योंकि ऑब्वियसली क्यू मेरा एम्प्टी नहीं है, मैंने एन क्यू कर दिए उस पर दो एलिमेंट्स, ठीक है। तो बारह और पंद्रह मैंने एन क्यू कर दिए अपनी क्यू में, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करूँ, यहाँ पर इस तरह से प्रिंट करूँ इस फुल को, या फिर मैं एक काम करता हूँ, क्या ये फुल है या नहीं है, इसको इसको मैं प्रिंट करता हूँ, ठीक है। तो मैं कंट्रोल डी करके यहाँ पर इस फुल लगा देता हूँ एक, तो ऑब्वियसली ये फुल तो नहीं है, ठीक है, ये फुल नहीं है तो क्यू इज़ फुल तो दिखाएगा ही नहीं, क्योंकि फुल थोड़ी ना यार, सौ की कैपेसिटी है, दो एलिमेंट्स डाले हैं मैंने, तो फुल तो नहीं हो सकता, तो एम्प्टी भी नहीं है फुल भी नहीं है, तो कुछ प्रिंट नहीं हुआ। अच्छा, अगर मैं इसकी कैपेसिटी को दो कर दूँ और अब मैं रन करूँ तो ये देखो यहाँ पर क्यू इज़ फुल आ गया, क्यू फुल हो चुकी है। अगर मैं इसको कमेंट आउट कर दूँ और सिर्फ एक बार इसको रन करूँ तो देखो क्यू इज़ फुल नहीं आ रहा है। मैंने एक और एलिमेंट डाला तो क्यू मेरी फुल हो गई, क्यू इज़ फुल, ठीक है, क्योंकि दो की कैपेसिटी थी। मैं कैपेसिटी को वापस से सौ की कर देता हूँ। थोड़ा सा जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ मैं इसमें क्योंकि ये चीज़ें रिपीट हो रही हैं अभी, हमने पिछले वीडियो में इस चीज़ को देख लिया था, यहाँ पर डिटेल में डिस्कस किया था। तो भी बेसिकली मैं कोड लिख कर रन करके दिखा रहा हूँ, मैं एग्जीक्यूटेबल कोड लिख रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ से इसे हटा देता हूँ इस एम्प्टी को, मैं नीचे रन कर देता हूँ। और मैंने इन क्यू किए दो एलिमेंट्स, यानी कि दो एलिमेंट्स को चढ़ाया क्यू में, और दो एलिमेंट्स को क्यू में चढ़ाने के बाद मैं प्रिंट कर रहा हूँ कि क्यू एम्प्टी है या नहीं है। डी क्यू ऑपरेशन देखते हैं, बात की थी पिछले वीडियो में डी क्यू ऑपरेशन की। एक इंटीजर रिटर्न करेगा ये, ठीक है, और एन क्यू की जगह डी क्यू हो जाएगा।
मैं ज़्यादा टाइम आप लोग का लेना नहीं चाहूँगा, मैं यहाँ पर जैसे मैंने लिखा था इसको एज इट इज़ लिखूंगा। Int dequeue a is equal to minus one मैंने कहा था, और मैंने यहाँ पर कहा था a is equal to minus one, int a is equal to minus one, और यहाँ पर इफ़ इज़ फुल क्यू, यानी कि अगर मेरी क्यू जो है वो फुल है, मैं इस बार एम्प्टी चेक करूँगा, क्योंकि यार जब मैं डी क्यू कर रहा हूँ तो मैं एम्प्टी चेक करूँगा। जब आप निकाल ले हो एक इंसान को किसी क्यू से बाहर, तब आप उस इंसान को क्यू से बाहर तभी निकाल सकते हो ना जब क्यू में कोई खड़ा हो। अगर मान लो रेलवे का काउंटर है और मैं आपसे बोलूँ कि यार उस आदमी को बाहर निकाल दो, तो आप बोलोगे ना किस आदमी को निकाल दो भाई बाहर, क्यू में तो कोई खड़ा ही नहीं है। तो क्यू में कोई खड़ा होना ज़रूरी है, इसलिए एम्प्टी नहीं होनी चाहिए क्यू, ठीक है। अगर एम्प्टी नहीं है क्यू, तब मैं क्या करूँगा, तब मैं किस तरह से मैं यहाँ पर, अ, अपना डी क्यू करता था, मैं फ्रंट को आगे बढ़ा देता था। क्या करता था, फ्रंट को आगे बढ़ा देता था, उस वैल्यू को रिटर्न कर देता था जो कि मैंने निकाला बाहर, ठीक है। तो मैं वही करूँगा, क्यू का जो फ्रंट है वो प्लस प्लस, और क्यू का जो array है, क्यू का जो फ्रंट है उसको रिटर्न कर दो। मैं यहाँ पर सीधे लिख दूंगा रिटर्न, ऐसे भी लिख सकता हूँ। मैंने यहाँ पर इसको एक वैल्यू में स्टोर करके रिटर्न किया, but I think it's fine, या मैं इस तरह से कर सकता हूँ। और वरना मैं क्या करूँगा, रिटर्न ए कर दूंगा, या मैं एक काम करता हूँ इसको डायरेक्टली ऐसे करता हूँ, उससे मुझे एक रिटर्न स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। तो अभी क्या होगा कि अगर ये क्यू खाली है तो मैं डी क्यू करूँगा तो माइनस वन आएगा, वरना मैं एक एक करके डी क्यू कर सकता हूँ इसमें से, ठीक है। आ, यहाँ पर सब कुछ ठीक है, हाँ बढ़िया। तो मैंने इन क्यू किया। अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा डिक्यूइंग एलिमेंट परसेंटेज डी, और यहाँ पर मैं डी क्यू को रन करता हूँ और डी क्यू को रन करता हूँ मैं एम परसेंट क्यू पे, एम परसेंट क्यू पे। तो दो बार अगर रन करूँगा इसको, डी क्यू डी क्यू करूँगा तो ये एम टी हो जाएगी। तो ये जो एम टी है, क्यू इज़ एम टी यहाँ पर मुझे दिखाएगा ये, ठीक है। तो डी क्यू में क्या क्या ले रहा हूँ मैं एक बार देख लेता हूँ। वैल्यू नहीं लूँगा मैं, कोई वैल्यू नहीं ले रहा हूँ, इसको हटा देता हूँ डी क्यू से, इंट वैल्यू को। अभी ये बिल्कुल सही से रन करेगा। तो जब मैं पहली बार डी क्यू कर रहा हूँ तो देखो डी क्यूइंग एलिमेंट ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व जो है सबसे पहले आया था वो सब, उसके बाद डी क्यू होगा सबसे पहले, क्योंकि क्यू हमारा क्या होता है, क्यू हमारा फीफो ऑर्डर को फॉलो करता है, फर्स्ट इन होगा फर्स्ट आउट। तो फर्स्ट इन कौन सा हुआ था हमारा, बारह हमारा फर्स्ट इन हुआ था, तो बारह हमारा पहले आउट होगा, फिर पंद्रह आउट होगा। तो मैं यहाँ पर एक चीज़ करता हूँ, यहाँ पर ऑल्ट दबा के मल्टीपल कर्सर बनाता हूँ और बैक स्लैश एन लगा लेता हूँ यहाँ पर, उससे क्या होगा एक न्यू लाइन आ जाएगी और थोड़ा सा ढंग से दिखाई देगा। तो देखो डिक्यूइंग एलिमेंट ट्वेल्व, फिर पंद्रह डी क्यू किया मैंने और क्यू इज़ एम्प्टी हो गया। अच्छा अगर मैं इसमें एक और एलिमेंट इन क्यू करा देता हूँ, वन इन क्यू करा देता हूँ, तो जब मैं दो बार डी क्यू कर रहा हूँ तब क्या होगा, जब मैं दो बार डी क्यू कर रहा हूँ तब एक बार तो बारह निकलेगा, एक बार पंद्रह निकलेगा, एक रह जाएगा, तो ये क्यू एम्प्टी नहीं होगी, तो क्यू इज़ एम्प्टी आपको नहीं दिखाई देगा।
और मेरे हिसाब से यार ये जो कोड है ये आप लोग को क्यू के बारे में सब कुछ समझा ही देता है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा, क्योंकि आ, ये वीडियो में मैंने कोड लिखा अपने पिछले वीडियो का ही, मैंने यहाँ पर ज़्यादा कोई नई बात नहीं बताई, बट कोड को मैं महत्व देता हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा सा फास्ट रखा इसको। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट्स आते हैं समझ में तो आप इस स्पीड को अप्रिशिएट करोगे कि यार मैं जल्दी बता रहा हूँ। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, अगर आप स्लो, आप चाहते हो कि मैं और स्लो पढ़ाऊँ तो मुझे बताओ, मैं और स्लो जा सकता हूँ। बट अगेन यहाँ पर किसी को लगता है मैं फास्ट पढ़ाता हूँ, किसी को लगता है मैं स्लो पढ़ाता हूँ, तो आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हो ये जो स्पीड वाले प्लेबैक स्पीड वाला ऑप्शन है। आप टू कर दो अगर आपको लग रहा है मैं स्लो पढ़ा रहा हूँ, आप यहाँ पर इसको पॉइंट टू फाइव कर दो अगर आपको लग रहा है मैं फास्ट पढ़ा रहा हूँ। तो ये वैल्यूज़ आप यूज़ कर सकते हो और करना भी चाहिए यार आपको। तो playback speed should not be a problem. आप कभी ये नहीं बोल सकते कि यार आप बहुत फास्ट पढ़ा रहे हो, आप बहुत स्लो पढ़ा रहे हो। मैं कोशिश करता हूँ मॉडरेट स्पीड में पढ़ाने की, और, और उसके बाद भी अगर आप लोग को लगता है कि मैं फास्ट या स्लो पढ़ा रहा हूँ तो आप इन बटन्स का, ये सारे फीचर्स का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अ, मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की, अ, पसंद की जाने वाली स्पीड पर पढ़ाऊँ। गाइस अगर आपने ये Data Structure की playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर एक्सेस करना, और उसी के साथ साथ आप इस playlist को बुकमार्क ज़रूर कर लेना यहाँ क्लिक करके, और यहाँ क्लिक करके इस playlist को सेव ज़रूर कर लेना। अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो एक मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है आप लोगों से, यार वीडियो लाइक कर दो, क्योंकि बहुत कम लोग अभी वीडियो को लाइक कर रहे हैं। तो मेरी आप लोगों से ये रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे तो दिल से बहुत खुशी होगी। और जितने भी लोग स्क्रीनशॉट लेके Instagram पे इसको शेयर कर रहे हैं, मुझे सच्ची में बहुत खुशी होती है दिल से, और मैंने सबकी स्टोरीज़ को वापस से अपनी स्टोरी पे लगाया है। अभी के लिए इस वीडियो में इतने guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.